युवराज सिंह एक ऐसा नाम जिससे हर समय जो दूसरे देश के खिलाड़ी हैं वो कांपते थे, क्योंकि वो अपने खिलाड़ियों के लिए हमेशा अग्रेसिव रूप लेते थे और अगर कोई उनके खिलाफ कुछ भी बोलता था तो वो अग्रेसिव होकर उनकी रक्षा करने में सक्षम रहते थे। इसी को लेकर अब एक बार फिर से चयनकर्ताओं की समिति पर भड़के हैं युवराज सिंह, क्योंकि जिस तरीके से लगातार अब जो टाल मटोल हो रहा है, किसका सिलेक्शन होगा किसका नहीं, जो नए खिलाड़ी हैं उनका सिलेक्शन हो या फिर पुरानों को मौका देना चाहिए या फिर किसको आगे लेके जाना चाहिए, इन सब पर सवाल उठ रहे थे। तब एक बार फिर से युवराज सिंह ने वापसी की और जिस तरीके से चयनकर्ताओं पर भड़के हैं ये कहीं ना कहीं दिखाता है कि वे अब भी अपने खिलाड़ियों से कितना प्यार करते हैं। नमस्कार, मैं हूं हर्ष शर्मा और आप देख रहे हैं next9sports. चयनकर्ताओं पर भड़कना ये साबित करता है कि अब भी वो खिलाड़ी के रूप में एक स्पोर्ट्समैन स्पिरिट होती है, वो उनके अंदर से कभी नहीं जाएगी और वो खिलाड़ियों की रक्षा हमेशा करेंगी। इसी को चर्चा में आते आगे बढ़ते हुए हमारे साथ अमन जी जुड़ रहे हैं। अमन जी, क्या कहेंगे, चयनकर्ताओं पर इस समय भड़क चुके हैं युवराज सिंह?
देखिए बिल्कुल, और चयनकर्ताओं के बारे में उन्होंने ये कहा है कि काम मुश्किल ज़रूर है, लेकिन चयनकर्ताओं का काम यही होता है कि इस मुश्किल से कैसे पार पाया जाए। क्योंकि MSK प्रसाद इस समय अगर बात करें कि चयनकर्ताओं के चीफ हैं, यानी कि चीफ सिलेक्टर्स हैं, वो उनके साथ में और भी चार पांच लोग हैं, चाहे गगन खोड़ा की बात करें, देवांग देवांग की बात करें, और भी जो प्लेयर्स हैं, तीन चार समिति समिति है पाँच लोगों की, तो बिल्कुल उनका काम यही होता है कि कैसे बेहतर प्लेयर्स को ऊपर लेकर आएँ, कैसे बेहतर खिलाड़ी को मौका दें। और जाहिर सी बात है, युवराज सिंह ने जिस तरह से बोला है कि अपना काम बहुत बेहतर तरीके से नहीं कर पा रही ये टीम, क्योंकि लगातार तीन साल से आप सिलेक्शन कर रहे हो, आपको पता होना चाहिए कि कौन से प्लेयर में क्षमता है, किसको कब मौका देना चाहिए, लेकिन आप मौके देने में बहुत ज़्यादा ढील बरतते हो। सबसे महत्वपूर्ण बात इसमें हर्ष एक और भी है कि लगातार जो चौथे नंबर की बात है उसको लेकर तमाम सालों से ये बात चली आ रही है कि आखिर युवराज के बाद वहाँ पर कौन खेलता हुआ नजर आएगा। लेकिन ज़रा आप गौर करिए, कई नामों को खिलाने के बाद, कई नामों को वहां पर चयन करने के बाद अभी तक एक भी नाम ऐसा नहीं जो फिक्स होता हुआ नजर आए नंबर चार पर, क्योंकि युवराज सिंह की जगह आज तक कोई नहीं भर पाया। हो सकता है इसी को लेकर युवराज सिंह खासे नाराज हों, क्योंकि लगातार उस नंबर पर जो बल्लेबाज जा रहा है वो टिक कर खेल नहीं पा रहा है। एक आध पारी अच्छी निकल कर आती है, फिर वही सब कुछ नजर आने लगता है जैसे पहले का, जैसे पहले के बल्लेबाज करते थे। तो ये एक समस्या लगातार बनती चली जा रही है। वहीं अगर बात करें कि जिस तरह से नए खिलाड़ियों को मौका दिया गया है, भले ही अब दिया गया है, लेकिन वो भी उतना सटीक नहीं है जिसके बारे में बात हो, क्योंकि शुभमन गिल जैसा बल्लेबाज बाहर बैठा हुआ है और लगातार उसके टैलेंट की बातें होती हैं, लगातार ये कहा जाता है कि उसमें भविष्य है क्रिकेट का और ज़ाहिर बात है उनको मौके दिए जाने चाहिए, लेकिन चयनकर्ता उनको इस लायक नहीं समझ रहे कि टीम में खिलाया जाए।
लेकिन लेकिन अमन जी, अगर बात करी जाए चयनकर्ताओं की तो वो भी अपनी ज़िम्मेदारी समझे, क्योंकि जिस तरीके से अगर वो चीफ सिलेक्टर हैं, उनके ऊपर सारी इंडिया का भार है तो उन्हें समझना चाहिए, क्योंकि भारतीय कप्तान चाहे धोनी थे जब वो अपनी ज़िम्मेदारी समझते थे, कोहली हैं तो कोहली समझते हैं, अब दादा अध्यक्ष बने तो वो भी समझ रहे हैं, लेकिन चयनकर्ता कब समझेंगे?
वहीं जी। बिल्कुल। जी। जी। जी, बिल्कुल वही बात हो रही है कि देखिए अगर बात करें महेंद्र सिंह धोनी की, तो धोनी को खिलाने की बात कर रहे थे दादा की भाई धोनी को इज़्ज़त से हम विदाई देंगे, धोनी का सम्मान करेंगे, धोनी को बेहतर क्रिकेट खेलने का मौका भी देंगे, लेकिन जब टी ट्वेंटी सिलेक्शन की बात आती है तो तो धोनी के नाम कहीं पीछे छूट जाता है, उनके बारे में कोई बात ही नहीं करता। और जब बात भी करते हैं प्रसाद से तो वो ये बोलते हैं कि भाई अब हमें आगे की तरफ देखना चाहिए। तो आगे की तरफ कैसे देख रहे हैं आप? ऋषभ पंत को लगातार मौके दिए जा रहे हैं, लेकिन वो मौके पर कहाँ खरा उतर पा रहे हैं। वहीं अगर आ, कुछ और विकेट कीपर की बात करें तो आप उनको खिलाना ही नहीं चाहते, उनको मौके देना ही नहीं चाहते। तो ये एक अजीब गरीब बात हो रही है और हो सकता है युवराज सिंह इसको लेकर भी भड़क रहे हों कि आखिर आपकी रणनीति क्या है, क्योंकि आपको लंबे समय के लिए सोचना पड़ेगा, लंबे समय के लिए आपको खिलाड़ी खिलाड़ी तैयार करने पड़ेंगे, क्योंकि कोई भी खिलाड़ी एक दिन में नहीं बनता, ये बात सच है। लेकिन हाँ, फिर भी आपको मौके देने में हिचकना नहीं चाहिए। मान लीजिए अगर आप ऋषभ पंत पर दाव लगा रहे हैं तो उनको भी एक से दो सीरीज या दो से तीन सीरीज आपको देखनी पड़ेंगी किस तरह से वो खेल रहे हैं, उसके बाद उनको उनकी जगह किसी और को मौका देना चाहिए अगर वो क्लिक नहीं कर पा रहे हैं। लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए कि लगातार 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 आप मौके दिए जा रहे हैं, वहीं जो एक और टैलेंटेड बैट्समैन है उसको आप कभी मौका ही नहीं दे रहे हैं। तो ये जो रवैया है ये ठीक नहीं है। इसमें बिल्कुल उन्होंने चयनकर्ताओं पर सवाल खड़े किए हैं, तो जाहिर सी बात है कि इसमें चयनकर्ताओं की भूमिका खासी बड़ी हो जाती है।
लेकिन अमन जी, अगर बात करी जाए, मौके तो दे रहे हैं चयनकर्ता, ऋषभ पंत को इतने मौके दे दिए हैं कि बाकी के प्लेयर्स पीछे छूट गए हैं।
जी। जी।
संजू सैमसन अगर मौके देने हैं ऋषभ पंत को तो हम आपकी बात से अग्रे करते हैं, लेकिन अगर बात करी जाए ऋषभ पंत की तीन मैच की सीरीज है, दो मौके पंत को दीजिए, एक मौका सैमसन को दीजिए, तो कम से कम वो खिलाड़ी सामने तो आएगा।
जी। ज़ाहिर-सी बात है और ये लगातार देखने को मिल रहा है कि ऐसे खिलाड़ी जिनका चयन तो होता है टीम में, लेकिन वो बिना खेले ही बाहर कर दिए जाते हैं। तो ये एक अपने आप में बड़ी अजीब-व-गरीब स्थिति है। अभी हम देखें कि नदीम को जिसे सेलेक्ट किया गया टेस्ट मैच में, उनको एक टेस्ट खिलाते हैं, उनका प्रदर्शन में ऐसा कोई बुरा नहीं है, लेकिन अगले टेस्ट सीरीज में उनको बाहर कर दिया जाता है। तो ये जो मनोबल तोड़ने वाली स्थिति है, ये जो चीज़ें हैं, ये लगातार किसी भी खिलाड़ी का को परेशान कर सकती हैं, दिक्कत में आ सकती हैं। और शुभमन गिल की मैं जिक्र इसलिए बार बार करता हूँ कि बहुत युवा और होनहार खिलाड़ी हैं, बहुत ही उनके अंदर टैलेंट भरा हुआ है, लेकिन फिर भी उनको अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में डेब्यू करने का मौका नहीं मिल, मिल पा रहा है। तो ये जाहिर सी बात है कि सिलेक्टर्स को सोचना चाहिए कि हमारी आने वाले टाइम का विजन क्या है, हमें कैसे टीम को तैयार करना है। और एक ही प्लेयर पर लगातार दाव लगाने का मतलब यही हो जाता है कि क्या आप दूसरे खिलाड़ी को खिलाड़ी की अनदेखी कर रहे हैं, क्या उनको मौका देना नहीं चाहते हैं। तो ऐसे में ज़रूर युवराज सिंह ने अगर ये बात उठाई है तो जाहिर तौर पर बेहतर है, क्योंकि युवराज सिंह को पता है कि एक खिलाड़ी का दर्द क्या होता है, उसको मौके ना मिलने का दर्द क्या होता है, कि युवराज सिंह छटपटा रहे थे उनको भी अब वापस टीम में आने के लिए, लेकिन आखिरकार उनको मौका नहीं मिला और उन्होंने संन्यास लेकर टीम को विदा कह दिया। वहीं अवंती रायडू की बात आप कर सकते हैं कि बत्तीस तैंतीस साल की उम्र में उन्होंने भी क्रिकेट को अलविदा कह दिया। रैना के बारे में आप बात कर ही रहे हैं कि रैना भी लगातार अब कह रहे हैं भाई मुझे खिलाओ, उनके बारे में कोई बात नहीं कर, करता। दिनेश कार्तिक कह ही रहे हैं मुझे खिलाओ, उनके बारे में कोई बात नहीं कर रहा। तो जो रणनीति है वो समझ से परे है कि आखिर आप किसे मौका देना चाहते हैं, किसको मौका नहीं देना चाहते। कि राहुल लगातार फ्लॉप हो रहे हैं फिर भी आप उनको मौके पर मौके दिए जा रहे हैं। तो ये कुछ जो चीज़ें हैं वो लगातार युवराज सिंह को भी परेशान कर रही हैं और जाहिर बात है कि हमारे दर्शक भी ज़रूर इन चीज़ों को लेकर परेशान होंगे।
धन्यवाद अमन जी, बिल्कुल सही बात है, दर्शक बिल्कुल परेशान होंगे क्योंकि जिस तरीके से इतने मौके मिल रहे हैं जिस खिलाड़ी को वो परफॉर्मेंस नहीं दे रहा और कोई खिलाड़ी बाहर से बाहर हो जाता है क्योंकि टॉप पंद्रह में आता है और उसके बाद बिना मैच खेले ही बाहर हो जाएगा, तो किसी के लिए भी निराशा का सबक होगा ये। और उनमें से ही कुछ खिलाड़ी भारतीय टीम में डेब्यू करते हैं, पहला मैच खेलते हैं, उसके बाद प्रदर्शन करने के बाद बाहर हो जाते हैं। तो ये भी चयनकर्ताओं को समझना चाहिए कि उन्हें आगे मौके नहीं दिए जाएंगे तो पुराने खिलाड़ी वो पिछड़ते चले जाएंगे और सब संन्यास के गेट पर खड़े होकर वहीं से वापस चले जाएंगे। अब देखना होगा मुख्य चयनकर्ता इसको लेकर क्या जवाब देते हैं। ऐसी तमाम खबरों के लिए जुड़े रहें next9sports पर। धन्यवाद।